Hello everybody, CareerRide Hindi की इस business idea series में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो पब्लिश किया था जिसमें कि हमने डिस्कस किए थे housewives के लिए कुछ business ideas. उस वीडियो में एक आइडिया था होम बेकर बनने का, और उस वीडियो को देखने के बाद आप में से काफ़ी लोगों ने मुझे क्वेश्चन पूछा था कि इस आइडिया को कैसे एग्जीक्यूट किया जाएगा। तो मैंने डिसाइड किया कि अपना आज का ये वीडियो मैं आपके उन्हीं क्वेश्चंस को आंसर करने के लिए करूँगी। अपने आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि एक HomeBakery स्टार्ट करते समय आपको अपने प्रोडक्ट range कैसे डिसाइड करनी चाहिए, अपने प्रोडक्ट्स की Pricing कैसे करनी चाहिए, प्रमोशंस कैसे करने चाहिए, marketing कैसे करनी चाहिए। और एंड में हम ये भी देखेंगे कि एक HomeBakery स्टार्ट करते समय आपको किन लाइसेंसेस की ज़रूरत होगी। I hope ये सारा इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए यूज़फुल होगा। तो वीडियो को पूरी तरह से देखिएगा एंड तक, बिना किसी भी पार्ट को स्किप किए हुए। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज का वीडियो। अब अगर आपको बेकिंग आती है और आप एक home based bakery स्टार्ट करने में इंटरेस्टेड हैं, तो जो सबसे पहला सवाल आपको अपने लिए आंसर करना होगा वो होगा कि आपका प्रोडक्ट range किस तरीके का हो। तो देखिए, ये जो बेकिंग वाला बिजनेस है ये भी किसी दूसरे बिजनेस की तरह एक ट्रेंड वाला ही बिजनेस है। कुछ चीज़ें होती हैं जो कि एवरग्रीन होती हैं, हमेशा चलती रहती हैं, और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि ट्रेंड के हिसाब से आती रहती हैं, जाती रहती हैं। तो अगर आप एक फ़िलहाल का ट्रेंड ऑब्जर्व करेंगे तो आप देखेंगे कि फ़िलहाल कस्टमाइज केक्स एंड कुकीज़ का ज़माना है। लेकिन ये एक बहुत ही ऑब्वियस सा ट्रेंड है जो कि हम सभी को दिख रहा है। इसके अलावा भी काफ़ी चीज़ें हैं मार्केट में जो कि डिमांड में है। फॉर एग्जाम्पल, आप देखिए एक डायबिटिक्स का प्रोडक्ट सेगमेंट है जिसकी रिक्वायरमेंट है। फिर उसी तरह से मार्केट में बहुत सारे हेल्थ एंथुजियास्ट हैं जिनको high protein cookies and cakes चाहिए। इसी तरह से रेगुलर के साथ साथ हेल्दी कुकीज़ की काफ़ी ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, हेल्दी ब्रेड्स की काफ़ी ज़्यादा रिक्वायरमेंट है। इसी के साथ साथ अगर आप देखें तो मार्केट में काफ़ी तेज़ी से बढ़ता हुआ चलन है और वो है बाइट साइज डेजर्ट्स का, यानी कि आप छोटे-छोटे केक्स एंड कुकीज़ बनाइए जो कि एक ही बार में कंज्यूम किए जा सके। फिर मार्केट में एक और बहुत बड़ा उभरता हुआ सेगमेंट है और ये सेगमेंट है पेट्स का। जी हाँ, पेट्स का, डॉग्स का, जिसमें कि लोग अपने पेट्स के लिए healthy biscuits and cookies order करना चाहते हैं, खरीदना चाहते हैं। उनके बर्थडे के लिए इनफैक्ट काफ़ी हेल्दी केक्स भी ऑर्डर करते हैं। ये भी एक सेगमेंट है जिसको आप टारगेट कर सकते हैं। तो अगली चीज़ जो आपको डिसाइड करनी होगी वो होगी कि आपका menu किस तरीके का होना चाहिए। अब मेरे हिसाब से आपका menu बहुत ज़्यादा एलैबोरेटेड इसको मत रखिए, because उसमें प्रॉब्लम क्या होता है कि जब आपका menu बहुत ज़्यादा एलैबोरेटेड होता है, आपके पास बहुत ज़्यादा ऑप्शंस होते हैं, तो उस केस में कस्टमर कंफ्यूज हो जाता है और क्लोजिंग्स नहीं होती हैं। इसलिए एक अच्छा menu बनाइए, लेकिन बहुत ज़्यादा ऑप्शंस मत रखिए उसमें। लेकिन हाँ, आपको अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी पे बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। इसी के साथ जो बेकिंग का बिजनेस है, इसमें आप बहुत सारे सेंस ऑर्गन्स को कस्टमर के इन्वॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप उनकी आइज़ को अपील करने की कोशिश कर रहे हैं, आप उनके स्मेलिंग सेंस को अपील करने की कोशिश कर रहे हैं, और साथ-साथ आप उनके टेस्ट को भी अपील करने की कोशिश कर रहे हैं।
तो अपने प्रोडक्ट्स की पैकेजिंग पर, उनकी डेकोरेशन पर बहुत ज़्यादा ध्यान दीजिए। अगर ये सारी चीज़ें आपने ध्यान में रखी तो आप एक का एक अच्छा प्रोडक्ट रेंज बन जाएगा और उसके साथ आप अपना बिजनेस स्टार्ट करने के लिए रेडी हो जाएंगे। अब एक बार जब आपने अपना प्रोडक्ट रेंज डिसाइड कर लिया तो जो अगली चीज़ आपको डिसाइड करनी होगी वो होगा आपका Pricing. आखिर आप कितने दाम में अपने प्रोडक्ट्स को कस्टमर्स को बेचेंगे। तो देखिए, Pricing के बारे में अब जो आपको बताने जा रही हूँ वो बहुत ही एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत ध्यान से सुनिएगा। होता क्या है कि जब कभी भी हम एक छोटा बिजनेस स्टार्ट करने जाते हैं, जैसे कि एक home based bakery, तो हमें अपने ऊपर भरोसा नहीं आ पाता, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं आ पाता, जिसके कारण हम बहुत ही सस्ते दामों पर अपने प्रोडक्ट्स को बेचने की कोशिश करते हैं, क्योंकि हमें ऐसा लगता है कि सेल करने का यही एक तरीका है, अगर हम सस्ता बेचेंगे तो कस्टमर्स हमसे ही खरीदेंगे। लेकिन ये एक गलत सोच है, क्योंकि होता क्या है ऐसे में कि आप कभी भी अपनी क्वालिटी के लिए नहीं जाने जाएंगे, आप सिर्फ उन चीपर प्रोडक्ट्स के लिए जाने जाएंगे। और आप खुद ही जानते हैं इंडिया कितना प्राइस सेंसिटिव कंट्री है। ऐसे में जब कभी भी आपका बिजनेस चल जाएगा, आपके प्रोडक्ट्स अच्छे भी होंगे, तो भी अगर आप अपने दाम बढ़ाने की कोशिश करेंगे तो कस्टमर्स पे करने के लिए रेडी नहीं होंगे। उससे बेटर है कि आप अच्छे इंग्रेडिएंट्स यूज़ कीजिए। अपनी मेहनत का, अपने इंग्रेडिएंट्स का पैसा लेने के लिए मत शर्माइए, उन्हें प्रॉपरली प्राइस कीजिए, लेकिन हमेशा अपनी क्वालिटी के लिए जाने चाहिए, ताकि जब कभी भी कोई कस्टमर आपसे अपना प्रोडक्ट खरीदे तो वो खुश हों, सेटिस्फाइड हों, और जब कभी वो आपके पास वापस आएँ तो वो एक्स्ट्रा कस्टमर्स के साथ वापस आएँ। ऐसा ना हो कि वो आपसे एक बार प्रोडक्ट खरीद के जाएँ और सस्ते दामों पर उन्होंने खरीदा, वो कभी पलट कर वापस ना आए। उससे आपके बिजनेस को सिर्फ नुकसान ही होने वाला है। ये मेरी स्ट्रैटेजी है, आप अपने हिसाब से सोच कर देखिए। भाई, अब हमारा जो प्रोडक्ट रेंज है वो डिसाइडेड है और साथ में डिसाइडेड है हमारी Pricing भी, मतलब हमारा menu तो पूरी तरह से सेट है और हमें इंतज़ार है अपने पहले कस्टमर का, और साथ ही हमें डिसाइड करनी है अपनी marketing and Promotion स्ट्रैटेजी। तो देखिए, आप खुद भी समझते हैं कि एक ऐसा बिजनेस है जिसमें कि आपको जो आपका पहला ऑर्डर है वो यूजुअली किसी ना किसी रेफरेंस के थ्रू आने वाला है। आपके फ्रेंड्स हो सकते हैं, कोई रिलेटिव्स हो सकते हैं जो कि आपको आपका पहला ऑर्डर देंगे। अपने बिजनेस को प्रमोट करने के लिए आपको ऑनलाइन एंड offline दोनों मीडियम्स का यूज़ करना है। ऑनलाइन मीडियम्स में अपने फेसबुक पेज को ज़रूर सेट कीजिए, साथ में अपने लिए एक अच्छा इंस्टा हैंडल सेट कीजिए और साथ के साथ में अपने व्हाट्सएप स्टेटस को भी हमेशा अपडेट करते रहिए, ताकि लोगों को पता रहे कि आप बिजनेस में हैं। इसके साथ ही अगर आप offline प्रमोशंस की बात करें तो आप कुछ लोकल एग्जीबिशंस में पार्टिसिपेट करने की कोशिश कीजिए, कुछ लोकल शॉप्स, लोकल सुपरमार्केट्स के साथ में भी टाइप करने की कोशिश कीजिए। वहाँ से धीरे-धीरे करके आपको रेफरेंसेस आने स्टार्ट हो जाएंगे। इसके साथ ही आप कुछ ऐसे लोगों के साथ भी टाई अप कर सकते हैं जो कि ऑलरेडी पार्टीज़ में काम करते हैं, जैसे कि कोई इवेंट प्लानर्स हो सकते हैं, फ्लोरिस्ट हो सकते हैं, या हो सकता है कोई केटरर्स हों, या अगर पॉसिबल है तो डायरेक्टली पार्टी वेन्यूज़ के साथ में भी टाई अप करने की आप कोशिश कर सकते हैं। ये सभी रिलेशनशिप्स रेफरेंसेस पर वर्क करती हैं। वो आपको रेफरेंस देंगे, आप उनको रेफरेंस दे दीजिए, और जब कभी भी वो ऑर्डर आपसे प्लेस करने की कोशिश करें तो उन्हें कुछ स्पेशल डिस्काउंट्स भी दे दीजिए। एक अच्छा रिलेशनशिप मेंटेनेंस का तरीका है। इसके साथ ही जो अगली चीज़ आपको बताने जा रही हूँ उसको बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
आप अपने इस बिज़नेस में कुछ लोकल बेकरीज के साथ में भी टाइप करने की कोशिश कर सकते हैं। ताजुब लगा सुनकर? बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि ये जो बेकरीज होती हैं ना, ये कभी भी अपने सारी चीज़ें खुद बेक नहीं करती हैं, बहुत सारी चीज़ें कहीं ना कहीं से सोर्स करती हैं। तो अगर आपके कुछ अच्छे प्रोडक्ट्स हैं जिनको आप वहाँ पर स्टॉक कर सकें, उनके थ्रू सेल कर सकें, तो ये भी आपके लिए एक अच्छा मीडियम हो सकता है। ज़रूर एक्सप्लोर करने की कोशिश कीजिएगा, डेफिनेटली वर्क करेगा। अब अपने बिजनेस को अगर आप एक और बड़े लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं तो आप कुछ लोकल रेस्टोरेंट्स के साथ में भी टाइप करने की कोशिश कर सकते हैं। ये जो आपके रेस्टोरेंट्स होते हैं, ये यूजुअली अपने केक्स, पेस्ट्रीज़ या इनके जो ब्रेड्स भी होते हैं वो कहीं ना कहीं से सोर्स करते हैं। तो अगर आप उनको ऑथेंटिक गुड क्वालिटी प्रोडक्ट्स एक अच्छे रेट में डिलीवर कर पाएँ तो वो आपसे भी अपने ऑर्डर्स प्लेस कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो चीज़ आपको ध्यान रखनी होगी वो ये है कि जब कभी भी आप इंडिविजुअल कस्टमर्स के साथ में डील कर रहे हैं तो आप डिलीवरीज अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके लिए पॉसिबल है तो आप डिलीवर कर दीजिए, या अदरवाइज़ आप कस्टमर्स को पिकअप करने के लिए बोल दीजिए। लेकिन ये जो रेस्टोरेंट्स होंगे, बेकरीज होंगे या सुपरमार्केट्स होंगे, ये आपसे डिलीवरीज एक्सपेक्ट करेंगे, तो उसके लिए आपको तैयार रहना होगा। अब जैसा कि मैंने आपसे इनिशियली वादा किया था, बात कर लेते हैं कुछ इस बिज़नेस की लीगल फॉर्मेलिटीज़ के बारे में, कुछ लीगल रिक्वायरमेंट्स के बारे में। तो देखिए, यहाँ जो सबसे बड़ी लीगल रिक्वायरमेंट आपकी है वो ये है कि सिंस ये फूड से रिलेटेड बिजनेस है, आपको F S S A I compliant होना पड़ेगा। एंड सिंस ये home based bakery है जिसका कि इनिशियल कमाई वो 12 लाख रुपए सालाना से ऊपर नहीं जाने वाली है, तो फ़िलहाल की जो कंडीशंस हैं, जो फ़िलहाल के रूल्स हैं, उसके हिसाब से आपको एक F S S A I registration कराना पड़ेगा। जब कभी भी आपकी कमाई 12 लाख रुपए से ऊपर चली जाएगी सालाना, उस केस में आपको F S S A I licence लेना पड़ेगा। ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है, इसको बिल्कुल भी इग्नोर करने की कोशिश मत कीजिएगा, क्योंकि अगर आपने ये F S S A I registration नहीं कराया तो आपका पूरा बिजनेस प्रॉब्लम में आ जाएगा। बहुत सारे ऐप्स ऐसे हैं जहाँ से आप हो सकता है अपने प्रोडक्ट को सेल करने की कोशिश करेंगे, लेकिन ये ऐप्स आपके आपके प्रोडक्ट्स को सिर्फ तभी एक्सेप्ट करेंगे जब आपके पास ये रजिस्ट्रेशन होगा, F S S A I registration होगा। ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है, इसको ज़रूर फुलफिल कर लीजिएगा। एंड सिंस ये अभी की रिक्वायरमेंट्स थी वो मैंने आपको बता दी, लेकिन पॉसिबल है कि ये रिक्वायरमेंट्स फ्यूचर में चेंज भी हो जाए, तो अपने आप को अपडेटेड रखिएगा। So friends, I really hope कि मेरा ये आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को यूजफुल लगा है तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। अगर आप चाहते हैं कि मैं किन्हीं स्पेसिफिक टॉपिक्स पर, किन्हीं स्पेसिफिक बिजनेसेस पर आपसे बात करूं, तो आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में लिखकर भी मुझे बता सकते हैं। मैं कोशिश करूंगी कि आपकी रिक्वेस्ट को फुलफिल कर सकूं। मैं इसी तरह के और भी वीडियोस लेकर आती रहूँगी जो कि बढ़ा सके हम सभी के कमाई के ज़रियों को। उन सभी वीडियोस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन कर लीजिए। जल्दी ही मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।